पति पत्नी की लड़ाई में पीटे पुलिस वाले चप्पल डंडों से बीच सड़क पर पीटा गया। एसडीएम के आदेश पर विवाहिता के आठ माह के बच्चे को लेने राजस्थान में नारनौल के गांव बांस किरारोद गए पुलिसकर्मियों से गांव के लोगों ने लाठी डंडों से मारपीट कर वर्दी फाड़ दी। विवाहिता के विवाहित के परिजनों को भी काफी पीटा। नारनौल पुलिस थाना में विवाहिता के ससुराल पक्ष के तीन जनों के खिलाफ विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज कराया है। पीड़ित के पति को गिरफ्तार कर लिया गया है। बहरोड पुलिस थाने के हेड कांस्टेबल कालूराम शर्मा ने बताया कि मधु सैनी की शादी वर्ष 2015 में नारनौल के बांस किरारोद में हुई थी। शादी के बाद ससुराल के लोग परेशान करते रहे। वो पीहर में रहने लगी। विवाहिता के आठ माह के बेटे अंश को डेढ़ माह पहले ससुराल के लोग छीन कर ले गए। पीड़ित ने एसडीएम सुरेश यादव को रिपोर्ट पेश कर बच्चे को दिलाने की मांग रखी। एसडीएम के आदेश पर सोमवार को पीड़ित मधु सैनी, उसकी मां रेशमी देवी, उसका मामा लालाराम, सिपाही प्रद्युम्न के साथ गाड़ी से पीड़ित के ससुराल गए, जहां से ससुराल जनों से समझाइश कर बच्चे को लेकर वापस लौट रहे थे। तभी गांव से दो किलोमीटर दूरी पर पीड़ित के पति वीरेंद्र सैनी, ससुर सोमदंत देवर सुरेंद्र बाइक पर आए और वाहन के आगे बाइक लगा दी। पुलिसकर्मियों ने गाड़ी रोकी तो उस वक्त लोगों ने लाठी डंडों चप्पलों से पुलिसकर्मी से मारपीट शुरू कर दी। बच्चे को लेकर भाग गए। मारपीट में पुलिसकर्मी की वर्दी फट गई। घटना के संबंध में नारनौल के सदर पुलिस थाने में मारपीट, राजकार्य में बाधा सहित विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज कराने पर वीरेंद्र सैनी को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। पीड़ित मधु ने बताया कि उसकी छोटी बहन नीतू की शादी किरारोद में वर्ष 2015 में हुई थी, जहां ससुराल पक्ष के लोग एक साल बाद उसके साथ मारपीट कर घर से बाहर निकाल दिया गया। नारनौल में दहेज प्रताड़ना की रिपोर्ट भी दर्ज कराई, कार्रवाई नहीं हुई तो बहरोड पुलिस को रिपोर्ट दी गई। ससुराल जनों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होने से वे बच्चे को लेकर चले गए। तो देखते रहिए all India news, प्रिया की रिपोर्ट।